Hello everyone, very good morning to all of you. दिन की शुरुआत करेंगे 6 अप्रैल 2024 के CurrentAffairs के साथ। हर एक न्यूज़ इंपॉर्टेंट है, वीडियो को अंतिम तक ध्यान से देखिएगा। CurrentAffairs की पीडीएफ आप Static GK के साथ मेरे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम अगर अभी तक आपने नहीं ज्वाइन किया है तो मेरे टेलीग्राम का ऑफिशियल लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर दिया हुआ है। सबसे पहले बात करेंगे आज हम लोग कल के क्वेश्चन की। कल मैंने आपसे Static GK का एक क्वेश्चन पूछा था। मेरा सवाल यह था कि राखा दुमनी फेस्टिवल जो है ये कौन से राज्य में मनाया जाता है? तो आप में से वो सभी स्टूडेंट जिन्होंने आंसर दिया है हिमाचल प्रदेश, उन्हीं का सही आंसर है। राखा दुमनी फेस्टिवल हिमाचल प्रदेश में सेम उसी तरीके से मनाया जाता है जैसे कि उत्तर भारत में उत्तराखंड हो गया, बिहार हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, हरियाणा हो गया, इन सभी राज्यों में रक्षाबंधन जैसे आप मनाते हो ना, वैसे ही हिमाचल प्रदेश में इसको राखा दुमनी बोला जाता है। बाकी सेम वही प्रोसीजर है, सेम वही ट्रेडिशन है इस फेस्टिवल में। इस फेस्टिवल में जो महिलाएँ होती हैं जिनकी शादी हो चुकी होती है, वो उस दिन अपने पेरेंट्स के घर जाती हैं और वहां पर अपने भाइयों के हाथों में राखी बांधती हैं और उसी तरीके से उनके भाइयों के द्वारा उन्हें गिफ्ट दिए जाते हैं। तो सेम ये उसी तरीके से है और ये एक बहुत ही पवित्र त्योहार होता है जो कि मानसून के महीने में पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है। कभी-कभी एक क्वेश्चन और पूछा जाता है हिमाचल प्रदेश के फेस्टिवल में। यहाँ का एक इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है जिसको बोलते हैं गोची। क्या बोलते हैं? गोची। तो ये जो गोची फेस्टिवल है, आपको पता है ये क्यों मनाया जाता है? ये हिमाचल प्रदेश में उन घरों में मनाया जाता है जिस घर में पिछले साल किसी लड़के का जन्म हुआ हो, ठीक है, बेबी बॉय का जन्म हुआ हो। जैसे कि मान लीजिए कि 2024 में एक घर में लड़के का जन्म हुआ, तो अगले साल फरवरी के महीने में, मतलब 2025 में, यह त्योहार उस घर में मनाया जाएगा जिसको गोची फेस्टिवल के नाम से जाना जाता है। काफी धूमधाम से लोग इसे मनाते हैं। आप अगर Static GK में किसी भी तरीके की समस्या फेस कर रहे हैं तो आप मेरी ये किताब आज ही अमेजॉन से ऑर्डर करके अपने घर मंगा सकते हैं। हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। हर एक एग्जाम के लिए ये किताब है और इस किताब में मैंने 81 टॉपिक्स Static GK के खुद से कवर किए हुए हैं। साथ में 1800 से ज़्यादा टीसीएस पैटर्न पर आधारित Static GK के क्वेश्चंस भी हैं। साथ में हिंदी और इंग्लिश में दोनों प्योर ऑप्शंस अवेलेबल हैं। आप जो किताब चाहें वो किताब अपने घर आज ही आप मंगा सकते हैं। Static GK मुझे पता है हर एक एग्जाम में समस्या उत्पन्न करती है। जीएस तो एक अलग हो जाती है, लेकिन पूरी जीएस पढ़ने के बाद भी जीके वाले पोर्शन में क्वेश्चन नहीं बन पाते हैं। कारण क्या है? सिर्फ Static GK, क्योंकि Static GK पर हम लोग फोकस नहीं कर पाते हैं। ज्यादातर टाइम हम लोग जीएस पढ़ते रहते हैं, जिसकी वजह से एग्जाम्स में मेरिट कम रह जाती है। तो कोई भी एग्जाम हो, इस किताब को आप प्रेफर कर सकते हैं।
और ये जो किताब है इसके दोनों लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने दिए हुए हैं, आप वहाँ से डायरेक्टली क्लिक करके अवेल कर सकते हैं। अब शुरू करेंगे आज का CurrentAffairs। ये कौन सा संस्थान है जिसने आईआईटी पटना के साथ पैक्ट साइन किया है और आने वाले समय में टनल से जुड़े हुए जो प्रोजेक्ट्स हैं उन प्रोजेक्ट्स को और बेहतर बनाने का काम ये करेंगे? तो ये है एसजेवीएन, सतलज जल विद्युत निगम। इन्होंने आईआईटी पटना के साथ इसलिए पैक्ट साइन किया है कि आज की डेट में आप देख रहे हो बहुत सारी टनल्स बन रही हैं, ठीक है। तो ये जो टनलिंग होती है वहां पर नदियों के ऊपर भी, क्योंकि ये पहाड़ काट के बनाई जाती हैं टनल, वहां पे नदियों के ऊपर भी बहुत बड़ा इसका प्रभाव पड़ता है। तो आने वाले समय में दुनिया भर के कई सारे टनलिंग मॉडल्स को देखते हुए और ज्यादा एडवांस जियोलॉजिकल मॉडल्स दोनों मिलकर बनाएंगे। पीएन लिमिटेड जो है इसकी स्थापना 1988 में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है शिमला और इसकी चेयरपर्सन है इस टाइम पे गीता कपूर। क्या नाम है इनका? गीता कपूर। आईआईटी बॉम्बे के द्वारा हाल ही में एक जीन थेरेपी लॉन्च करी गई है जो कि भारत की पहली जीन थेरेपी है कैंसर के लिए। तो इसको किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो आईआईटी बॉम्बे के परिसर से इसको प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया द्रौपदी मुर्मू के द्वारा लॉन्च किया गया है। और ये जो जीन थेरेपी है इसको आईआईटी बॉम्बे ने टाटा मेमोरियल के साथ मिलकर बनाया हुआ है, ठीक है। और दरअसल आईआईटी बॉम्बे के अंदर एक प्रोफेसर हैं जिनका नाम है राहुल पुरवार। क्या नाम है इनका? राहुल पुरवार। इन्होंने अपनी टीम के साथ मिलकर अपना एक स्टार्टअप खड़ा किया और उस स्टार्टअप के तहत ही टाटा मेमोरियल के परिसर में आईआईटी बॉम्बे की मदद से इसको बनाया गया है। यह थेरेपी पहले वाली थेरेपी से कहीं ज्यादा बेहतर होगी कैंसर पेशेंट्स के लिए। इसके रिजल्ट्स और ज़्यादा एक्यूरेट हैं, जो कि अभी तक कैंसर पेशेंट्स के लिए थेरेपी दी जाती थी उससे कहीं बेहतर है ये। इवन ये वर्ल्ड क्लास थेरेपीज में भी कंसीडर करी जा रही है। ये कौन है जिन्हें इजिप्ट के तीसरे कार्यकाल के लिए प्रेसिडेंट के रूप में चुना गया है? तो इजिप्ट में तीसरी बार शपथ ली है अब्दुल फतेह अल सीसी ने प्रेसिडेंट के रूप में। इससे पहले ये पूरे पूरे दो कार्यकाल सर्व कर चुके हैं और अब ये 2030 तक इजिप्ट के राष्ट्रपति रहेंगे। हमारे देश में 5 साल का कार्यकाल होता है, यहाँ पर 6 साल का कार्यकाल होता है। चुनावी प्रक्रिया के दौरान इन्हें 89% वोट मिले हैं। और इजिप्ट में पहले से ही काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स चल रही थी, जैसे कि इजिप्ट लोन से घिरा हुआ है, यहाँ पर फाइनेंशियल क्राइसिस तो है ही है। इसके अलावा कई बार यहाँ पर बैटल की सिचुएशन भी आ चुकी है। काफ़ी मुसीबतें भरी रही हैं पिछले कई सालों में इजिप्ट के हिस्ट्री में। तो अब लोगों ने यहाँ पर इस चीज़ को समझना शुरू कर दिया है कि हाँ, इलेक्शंस कितने ज़रूरी हैं और चुनी हुई सरकार ही देश को बचा सकती है। तो ये अपने आप में एक बहुत ही अचीविंग माइलस्टोन है, आप बोल सकते हो इजिप्ट के लिए। अभी तक इजिप्शियन को यह समझ नहीं आता था कि हाँ लोकतंत्र में कितनी ताकत है, लेकिन अब वो इस बात को बखूबी समझने लगे हैं और हर एक सरकार वो चुन के ही लाना चाहते हैं। पहले इजिप्ट के अंदर चुन के सरकारें नहीं आती थी। इजिप्ट की कैपिटल क्या है? कायरो बोलते हैं इसे। और यहाँ के प्रधानमंत्री हैं मुस्तफ़ा मदबौली। क्या नाम है? मुस्तफ़ा मदबौली। यह कौन सी कंपनी है जिसने हेल्थ मॉनिटरिंग एप्लीकेशन लॉन्च किया है जिसका नाम है न्यूट्री प्लस? तो इसको लॉन्च किया गया है ब्रिटानिया कंपनी के द्वारा। ब्रिटानिया कंपनी को आई थिंक बच्चा बच्चा जानता है, कोई ऐसा बच्चा नहीं है भारत में जो कि ब्रिटानिया के बिस्किट खा के ना बड़ा हुआ हो। तो ब्रिटानिया कंपनी के द्वारा एक new application nutri plus launch किया गया है जो कि आपकी हेल्थ को मॉनिटर करने में आपकी मदद करेगा। एग्जाम्पल के तौर पर आप इस ऐप को यूज करते हैं तो आप इसमें टारगेट्स ले सकते हैं, जैसे कि आप 60 डेज का टारगेट ले लीजिए फिटनेस के लिए, या 90 डेज का, या 180 डेज का टारगेट ले लीजिए। अब ये आपको उसी हिसाब से आपकी डाइट्स भी बताएगा। आप उस डाइट्स को फॉलो अगर करते रहते हैं तो हर दिन ये आपको ये भी बताएगा कि आज आपने कितनी कैलोरीज कंज्यूम करी है। साथ में आपको अगले दिन ये भी बताएगा कि आज आपकी बॉडी का वेट कितना कम हो गया होगा, या आप गेनिंग के लिए कर रहे हैं तो आपको ये भी बताएगा कि आपकी बॉडी का वेट इतना ज़्यादा हो जाना चाहिए। इवन ये आपको आ, आपके शेड्यूल के हिसाब से एक पूरा टाइम टेबल भी बनाकर देता है कि आप सप्ताह में किस किस स्पोर्ट्स को आ, खेल सकते हो और अपनी डाइट्स कैसे रखें। इवन एक प्रॉपर ये प्लेटफॉर्म है जिसमें ये पहले आपका एक सर्वे करके आपका जो लाइफस्टाइल है उसे ऑब्जर्व करता है और उस हिसाब से फिर आपका डाइट प्लान बना देता है। ब्रिटानिया कंपनी बहुत पुरानी है, इसकी स्थापना अठारह सौ बानवे में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है कोलकाता और इसके चेयरपर्सन है नुस्ली वादिया। क्या नाम है? नुस्ली वाडिया। हाल ही में ये कौन सी कंपनी है जिसने फोन पे के साथ पैक्ट साइन किया है? तो ये इंश्योरेंस कंपनी है स्टार हेल्थ इंश्योरेंस, और इन्होंने फोन पे के साथ इसलिए पैक्ट साइन किया है कि जैसे कि जो फोन पे के यूजर्स हैं वो अब चाहें तो अपनी हेल्थ पॉलिसी डायरेक्टली फोन पे के अंदर से ही स्टार हेल्थ इंश्योरेंस से ले सकते हैं पॉलिसी। इसमें आपके पास पेमेंट्स के वेरियस ऑप्शन हैं, जैसे कि आप मंथली पे करना चाहते हैं तो मंथली पे कर दीजिए, ईयरली या फिर सिक्स मंथ्स में पे करना चाहते हैं तो आपके पास काफ़ी सारे ऑप्शन हैं। इवन इतना ही नहीं, अगर आप चाहते हैं कि हर महीने जो ईएमआई है वो आपकी ऑटो डेबिट हो जाए तो उसमें भी आपके पास ऑप्शन है। आप अपने फ़ोन पे पर पैसे रखिए वॉलेट में, उसी से ऑटो डिडक्ट आपके पैसे होते रहेंगे इंश्योरेंस के लिए। और फ़ोन पे जो है इसकी स्थापना साल 2015 में करी गई थी। हेडक्वार्टर है इसका बेंगलोर और इसके चेयरपर्सन है समीर निगम। क्या नाम है? समीर निगम। और स्टार हेल्थ इंश्योरेंस जो है इसकी स्थापना साल 2006 में करी गई थी और इसका हेडक्वार्टर है चेन्नई। ये इसके सीईओ हैं अनंत रॉय। क्या नाम है? अनंत रॉय। वैसे फोन पे के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? ये हैं आमिर खान। और भारत पे के ब्रांड एम्बेसडर सलमान खान।
ये कौन है भारत की तरफ से जिन्होंने एससीओ की सिक्योरिटी काउंसिल मीटिंग की अध्यक्षता करी है और भारत को रिप्रेजेंट किया? तो ये हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं अजीत डोभाल साहब। और Shanghai Cooperation Organisation Security Council meeting 2024 इस बार कहाँ पर आयोजित करी गई है? तो ये कजाकिस्तान की कैपिटल अस्तना में आयोजित करी गई और यहाँ पर भारत को रिप्रेजेंट किया अजीत डोभाल ने। इस बार ये जो मीटिंग थी इसको लीड कर रहे थे कजाकिस्तान के प्रेसिडेंट जिनका नाम है कासिम जोमार्त तकेव। तो अजीत डोभाल की डायरेक्टली मीटिंग भी जोमार्त तकेव से हुई है और इस बार की मीटिंग का जो उद्देश्य था वो बेसिकली दो से तीन जगहों पर था। एक तो काउंटर टेररिज्म को लेकर कि जितने भी कंट्रीज हैं एससीओ के अंदर मेंबर, वो सभी अपने देशों में टेररिज्म के खिलाफ जोर शोर से आगे के लिए मुहिम चलाएँ, टेक्नोलॉजीज को डेवलप करें। इतना ही नहीं, साइबर सिक्योरिटी को लेकर भी यहाँ पर कंसर्न जताया गया। एंड अपार्ट फ्रॉम दिस, ऐसे एलिमेंट्स जो कि सेपरेटिज्म के लिए काम करते हैं, मतलब समाज को लड़वाने का काम करते हैं, तो उनके खिलाफ भी मुहिम चलाई जाएगी। एंड आने वाले समय पर ये सारे कंट्रीज एक दूसरे के साथ डेटा भी शेयर करेंगे। आपको बता दूँ एससीओ की स्थापना कब करी गई थी? साल 2001 में इसकी स्थापना करी गई थी और इसमें सबसे बड़ा हाथ था चाइना का। इसके जो फाउंडिंग मेंबर्स हैं वो थे चाइना, कजाकिस्तान, रशिया, उज्बेकिस्तान, ये सारे कंट्रीज। और फिलहाल इस टाइम पर भारत भी इसका मेंबर है, परमानेंट मेंबर है भारत। 2017 में दो देशों ने इसे ज्वाइन किया था, एक तो भारत ने ज्वाइन किया था और दूसरा पाकिस्तान ने भी इसे ज्वाइन किया था। तो भारत और पाकिस्तान भी आज की डेट में इसके परमानेंट मेंबर है। बाकी इस टाइम पे सेक्रेटरी जनरल कौन है एससीओ के, तो इनका नाम आप जरूर ध्यान रखें, ये हैं झांग मिंग। क्या नाम है? झांग मिंग। ये कौन है जो कि हाल ही में पंजाब एंड सिंध बैंक के चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर के रूप में अपॉइंट किए गए हैं? तो ये हैं अर्नब गोस्वामी। अब से नए सीएफओ होंगे पंजाब एंड सिंध बैंक के। इन्होंने जिनकी जगह ली है इनका नाम है महिमा अग्रवाल। तो महिमा अग्रवाल को इन्होंने सक्सीड किया है। अर्नब गोस्वामी को बहुत ही रिच एक्सपीरियंस है बैंकिंग सेक्टर में। और पंजाब एंड सिंध बैंक जो है 1908 में इसकी स्थापना करी गई थी। हेडक्वार्टर है इसका नई दिल्ली और इसके सीईओ हैं स्वरूप कुमार साहा, एस के साहा। और बैंकिंग के क्षेत्र में एक और अपॉइंटमेंट आप ध्यान रखिए, हाल ही में यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर कौन अपॉइंट किए गए हैं? पंकज द्विवेदी। यह मैंने आपको दो दिन पहले ही बताया है। राष्ट्रीय समुद्री दिवस कौन से दिन मनाया जाता है? नेशनल मैरीटाइम डे। तो यह दिवस 5 अप्रैल को हर वर्ष मनाया जाता है और इस बार की इसकी थीम थी navigating the future safety first. इस दिवस को मनाने के पीछे का मेन उद्देश्य यह है कि हम लोग मैरीटाइम जो है उसे सिक्योर।
एंड सेफ साइड रखें। अल्टीमेटली पूरे दुनिया में सबसे ज़्यादा जो व्यापार किया जाता है वो पानी के रास्ते से ही किया जाता है। लेकिन कई बार आप देखते हो सेफ्टी प्रिकॉशंस ना लेने की वजह से जो शिप्स होते हैं वो कई बार पलट जाते हैं, इवन जान माल का नुकसान हो जाता है, मरीन हैबिटेट भी इससे ख़राब होता है, कई बार क्रूड ऑयल फैल जाता है तो लाखों करोड़ों मछलियाँ भी मर जाती हैं। तो उन सारी चीज़ों से जागरूक रहने के लिए दिवस मनाया जाता है। ये दिवस पहली बार 1964 में मनाया गया था। ये कौन है जिनको नेशनल फेम अवार्ड 2024 से सम्मानित किया गया है? माफी चाहता हूँ, घर का ही सदस्य है, डॉगी है, उसकी आवाज़ आपको आ गई होगी। हाँ जी, एनीवेज, नेशनल फेम अवार्ड्स 2024 से किसको सम्मानित किया गया है? तो ये जो आपको पिक्चर में दिख रहे हैं इनका नाम है डॉक्टर कार्तिक कोमरी। क्या नाम है? डॉक्टर कार्तिक कोमरी। और ऐसा इन्होंने क्या किया है? ये डेंटल स्पेशलिस्ट है। केवल भारत भर में ही नहीं, दुनिया भर में इन्होंने डेंटल चिकित्सा के क्षेत्र में बहुत ही उत्कृष्ट कार्य किया है, जिसके लिए इन्हें सम्मानित किया गया है। और ये जो इवेंट था इसका आयोजन मुंबई के द क्लब में किया गया था और इसमें चीफ गेस्ट के रूप में दिया मिर्जा को अपॉइंट किया गया था। और इनके अलावा और भी कई सारे कलाकारों को भी सम्मानित किया गया, जैसे कि गौहर खान हो गई, इनको सम्मानित किया गया, उदित नारायण, राहुल देव, जायद खान और अलका याग्निक, इन सभी को भी इस इवेंट में सम्मानित किया गया है नेशनल फेम अवार्ड से। लोकसभा इलेक्शन 2024 में युवाओं से वोट देने को अपील करने के लिए इलेक्शन कमीशन ने किसको अपॉइंट किया है? इलेक्शन कमीशन ने चुना है आयुष्मान खुराना को। आयुष्मान खुराना लोकसभा इलेक्शंस के लिए कैंपेन चलाएंगे, जो कि किसी पार्टी से रिलेटेड नहीं होगा। ये एक जनरल कैंपेन होगा इलेक्शन कमीशन के द्वारा, जिसमें ये बता रहे होंगे कि वोट की वैल्यू आपके क्या है। एक ब्यूटीफुल मैसेज इस तरीके से देंगे कि भाई सरकार की तरफ से, इलेक्शन कमीशन की तरफ से जिस दिन वोटिंग होती है उसे छुट्टी के रूप में डिक्लेयर किया जाता है। तो केवल इसे छुट्टी का दिन ना मांगे, और आपको छुट्टी इसीलिए दी जा रही है कि आप समय निकालकर 10 मिनट में अपना वोट जरूर डाल के आए। तो इस कैंपेन को चलाएंगे आयुष्मान खुराना। इलेक्शन कमीशन की स्थापना 25 जनवरी 1950 को भारत में करी गई थी और इसी वजह से 25 जनवरी को हर वर्ष राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में मनाया जाता है। इलेक्शन कमीशन के लिए हमारे संविधान में आर्टिकल 324 में प्रावधान है। इस टाइम पे भारत के चीफ इलेक्शन कमिश्नर ये हैं राजीव कुमार, और बाकी के दो इलेक्शन कमिश्नर जो कि हाल ही में पिछले महीने ही अपॉइंट किए गए हैं, तो एक हैं सुखबीर सिंह संधू और दूसरे हैं ज्ञानेश कुमार। इन दोनों का नाम भी आप ध्यान रखिएगा क्योंकि यह अपॉइंटमेंट से जुड़े हुए क्वेश्चन है। यह कौन सा वर्ष है जिस वर्ष तक भारत सरकार टारगेट लेकर चल रही है कि पूरे भारत में पहला प्राइवेटली मैनेज्ड किया जाएगा स्ट्रैटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व मतलब कहने का देखिए ये है कि अभी तक क्या होता है कि भारत सरकार पेट्रोल दूसरे देशों से आयात करती है और इसके बाद यहाँ पर गिनी चुनी कंपनियाँ हैं। ज़्यादातर तो अगर रिलायंस को हम छोड़ दें तो ज़्यादातर सरकारी कंपनियाँ हैं, जैसे कि इंडियन ऑयल हो गई, हिंदुस्तान पेट्रोलियम हो गई, ठीक है। तो इनको पेट्रोल दे देती है भारत सरकार और ये उसे प्रोसेस करके बेचते हैं, ठीक है, मतलब बेचने योग्य बनाते हैं, क्योंकि जो भारत सरकार लेती है वो तो कच्चा तेल होता है ना, उसे ये लोग प्रोसेस करते हैं। और इधर अगर प्राइवेट में बात करें तो रिलायंस को दे देते हैं। लेकिन अब क्या होगा, अब ये होगा कि आने वाले समय में कुछ पेट्रोलियम रिजर्व पूरा प्राइवेट तौर पर भी रखा जाएगा, मतलब इसके लिए टेंडर उठाए जाएँगे और इसमें प्राइवेट कंपनीज अप्लाई कर पाएँगी कि हाँ भाई ये एक पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म है, इससे जो भी कंपनी जुड़ना चाहे जुड़ सकती है और पेट्रोलियम बेच सकती है, ठीक है। ये ये कुछ कुछ लिकर के लाइसेंस की तरह हो जाएगा, जैसे कि लिकर का लाइसेंस हर साल उठता है, उसी तरीके से अब जो प्राइवेट कंपनीज हैं वो पेट्रोलियम का भी बेचने के लिए लाइसेंस ले पाएँगी। तो एक तरीके से आप बोल सकते हो पेट्रोलियम सेक्टर को प्राइवेटाइज करने की पहल है ये, और सरकार इसके लिए टारगेट लेकर चल रही है 2029 से 30 तक भारत में पहला प्राइवेटली मैनेज्ड पेट्रोलियम रिजर्व स्थापित कर दिया जाएगा। पहले फेज में दो पेट्रोलियम रिजर्व स्थापित किए जाएँगे, एक तो कर्नाटक में स्थापित किया जाएगा जिसकी जो कैपेसिटी होगी ये 18 मिलियन बैरल्स की कैपेसिटी होगी, और दूसरा उड़ीसा में स्थापित किया जाएगा, इसकी कैपेसिटी 29 मिलियन बैरल्स की होगी। ये कौन सा संस्थान है जिसने अभी हाल ही में मेटा का third party fact checking programme join किया है? मेटा जिसको फेसबुक के नाम से पहले जाना जाता था, अब यही मेटा है। तो मेटा का एक प्लेटफॉर्म है फैक्ट चेकिंग प्लेटफॉर्म, जिसका काम है न्यूज़ को ऑथराइज करना कि हाँ भाई कोई भी न्यूज़ है तो ये फेक तो नहीं है, ये इस चीज़ को ऑथराइज करने का काम करते हैं। तो इसको ज्वाइन किया है हमारी प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया ने। ध्यान रहे, press trust of India Bharat सरकार की ब्रॉडकास्टिंग एजेंसी है, मतलब भारत सरकार कोई भी ऑफिशियल न्यूज़ देती है तो उसे छापने का काम और पब्लिश करने का काम प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया ही करती है। तो भारत में फेसबुक में, इंस्टाग्राम पे, व्हाट्सएप में, इन सभी प्लेटफॉर्म्स में आप कई बार देखोगे बहुत सारी फेक न्यूज़ चलती रहती हैं। उन सारी फेक न्यूज़ को डिटेक्ट करने का काम ये करेंगे फैक्ट चेकिंग प्रोग्राम के अंतर्गत, और इससे मिसलीडिंग इंफॉर्मेशन आगे ना जाने पाए उसको रोकने में काफ़ी मदद मिलेगी। प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया, इसकी स्थापना 1947 में करी गई थी। हेडक्वार्टर है इसका नई दिल्ली, इसके चेयरपर्सन है के एन शांत कुमार। अब मेरा आज का सवाल आपसे, आपने इस पिक्चर को कई बार देखा होगा, इसे आप ठीक से देखिए और मुझे बताइए ये कौन से देश में स्थित है। अगर आपको पता है तो इसका नाम भी बताइए, क्योंकि जो आपको पिक्चर में दिखाई दे रहा है ये दुनिया के सेवन वंडर्स में से एक है। अगर आप नहीं बता पाएँगे तो फिर कल तो मैं अगले वीडियो में आपको बताऊँगा ही।
आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो एसएससी का कोई एग्जाम हो, चाहे स्टेट का कोई एग्जाम हो इस साल की, तो आप मेरा जीएस जीके का foundation batch exam engine application से परचेज कर सकते हैं। इस बैच के अंदर मैंने कुछ भी नहीं छोड़ा है, history, polity, geography, science, economics, computer सब कुछ कवर किया है। साथ में वन लाइनर का क्रैश कोर्स है और इसमें पिछले पाँच सालों के पीवाईक्यूज भी कवर किए हुए हैं। मतलब ये कंप्लीट पैकेज है आपके लिए, जिसमें जीएस का कुछ भी नहीं बचता है। और अगर आप सीपीओ, एमटीएस या सीएचएसएल देने जा रहे हैं तो उसके लिए स्पेशल बैच लॉन्च किया हुआ है। इस बैच में जीएस जीके कंप्लीट आपको मिल जाएगी और रीजनिंग भी आपको कंप्लीट मिल जाएगी। और थर्टी परसेंट इसमें ऑफ चल रहा है, जिसे आप अवेल कर सकते हो आज ही। कल से इसके प्राइस बढ़ जाएंगे इस बैच के, सीपीओ वाले के। और इस बैच में सिर्फ सीपीओ नहीं, एमटीएस, सीएचएसएल भी कवर हो रहा है। Apart from this state government के एग्जाम्स भी इसमें कवर हो रहे हैं। Thank you so much, have a nice day, take care, bye bye. आपका दिन मंगलमय हो।